Bihar board से मैट्रिक और इंटर का एग्जाम देने वाले छात्रों के लिए ये वीडियो बड़ा खास होने वाला है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि बिहार बोर्ड का copy kaisa hota hai, ये बिहार बोर्ड के copy को भरना कैसे है, कौन सी गलतियां ऐसी होती हैं जिनकी वजह से आपकी copy चेक नहीं हो पाती, उसका नंबर नहीं मिल पाता, किन किन सावधानियों को रखना है, क्योंकि एक छोटी सी चूक जो है ना आपके रिजल्ट को पेंडिंग में डाल सकती है। देखिए, बिहार बोर्ड का चाहे मैट्रिक का एग्जाम हो चाहे इंटर का एग्जाम हो, दोनों में जो copy मिलती है उसका जो फ्रंट पेज होता है ना, ये फ्रंट पेज बिल्कुल ऐसा ही होता है। इस फ्रंट पेज को मैं आपके सामने दिखा रहा हूं और जैसे इस फ्रंट पेज को आप उल्टेंगे, ये डिटेल्स पेज कहलाता है, इसमें डिटेल्स भरने होते हैं। इसको जैसे ही आप पलटेंगे तो आपको अंदर मिलेगा इस तरह का लैंडस्केप मोड में copy. देखिए, आप होता क्या है ना कि जो भी छात्र होते हैं जब तक वो पढ़ते रहते हैं, अपने जो है स्टडी पीरियड पर रहते हैं, तब तक वो जो भी चीज़ें लिखते हैं, जो कुछ वो लिखा करते हैं, वो copy जो होती है वह लैंडस्केप में नहीं होती, वह पोर्ट्रेट में होती है। आपको उस copy में जो लिखना होता है, जो मार्केट में मिलती है, उसमें आपका देखिए हाइट copy का ज़्यादा होता है और चौड़ाई इसकी कम होती है, यानी कि लंबाई ज़्यादा होती है, चौड़ाई कम होती है। लेकिन जैसे ही आप एग्जामिनेशन में जाते हैं, वहाँ जो आपको copy मिलती है उसकी हाइट कम होती है और चौड़ाई ज़्यादा होती है, मतलब ये लैंडस्केप मोड में होती है। तो प्रैक्टिस आपका हुआ साल भर, दो साल, जब भी आपने जितना भी पढ़ा, प्रैक्टिस हुआ आपका किस पे, तो लैंडस्केप पे नहीं हुआ, आपका पोर्ट्रेट पे हुआ। और यहाँ एग्जाम में copy मिल रहा है लैंडस्केप, तो ये भी ध्यान रखना है आपको। अब रही बात कि इस copy का जो फ्रंट पेज मैंने आपको दिखाया, इसमें क्या क्या चीज़ों को भरना पड़ता है। देखिए, ये copy जो होती है ना, बिहार बोर्ड का जो एग्जामिनेशन में matric inter exam का copy, ये तीन हिस्सों में बटा होता है। एक हिस्सा तो ये हो गया, दूसरा हिस्सा ये हो गया और तीसरा हिस्सा ये हो गया। यानी कि ये आप यूं कह सकते हैं कि ये हो गया बायां भाग, लेफ्ट साइड वाला, और ये हो गया दाहिना भाग, यहाँ लिखा हुआ भी रहता है यहाँ पर भी, और ये मध्य भाग बीच वाला हो गया। तो ये मध्य भाग जो है ना, मध्य भाग में कुछ भी नहीं करना है आपको। ये बीच वाले हिस्से में आपको कहीं पर कुछ भी ना लिखना है ना कुछ करना है, इसमें कुछ नहीं करना है। यहाँ से देखिए काटने का निशान बना हुआ है, काटना आपको नहीं रहता। जैसे ही आप copy जमा कर देते हैं और जब ये copy जाँच करने के लिए जाती है, वहाँ पर इसको काटा जाता है। तो आपको करना क्या है, आपको इसमें काम करना है और इसमें काम करना है। देखिए, चाहे मैट्रिक में हो चाहे इंटर में हो, दोनों में सेम copy मिलेगी, ये आप याद रखिएगा। तो आपको करना क्या पड़ेगा, जैसे ही आपके हाथ में ये copy मिलेगी, आपको क्या करना है सबसे पहले कि ये मिला लेना है कि ये copy आप ही की है, क्योंकि इसमें देखिए यहाँ पर आपका नाम छपा रहेगा, यहाँ पर आपका रोल कोड, फिर रोल नंबर, फिर विषय, जिस दिन आप एग्जाम देने गए हर दिन अलग अलग copy मिलेगी, और जिस दिन जो सब्जेक्ट का एग्जाम रहेगा वही सब्जेक्ट का कोड और वही सब्जेक्ट का नाम यहाँ पर छपा रहेगा, और किस सिटिंग में आपका एग्जाम हो रहा है वो सिटिंग भी छपी रहेगी। उसके बाद यहाँ पर पंजीयन संख्या, जिसको हम लोग रजिस्ट्रेशन नंबर भी कहते हैं, वो भी यहाँ पर छपा हुआ रहता है। उसके नीचे आपको क्या मिलेगा, तो परीक्षा की तिथि। अगर आप एग्ज़ाम देने गए हैं तो जिस दिन एग्ज़ाम देने गए हैं उस दिन जो डेट है उस डेट को भी यहाँ पर आप छपा हुआ देख पाएंगे। और यहाँ पर copy का नंबर होता है, copy का नंबर आपको कई जगह पर मिलेगा, यहाँ पर तो होता ही है, उसके साथ साथ यहाँ पर भी कॉपी नंबर होता है, ऊपर में भी यहाँ पर होता है, यानी कि हेडिंग में भी ये कॉपी नंबर हुआ करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये कॉपी नंबर का काम पड़ेगा आपको कहाँ, तो ये कॉपी नंबर डालना पड़ता है अटेंडेंस शीट पर। तो इतना आपको मिला लेना है कि copy आप ही की है। अब इसमें देखिए भरना क्या है, हम अभी चल रहे थे किसमें, तो हम अभी दाहिने भाग में चल रहे थे। दाहिने भाग में आपको करना क्या है कि यहाँ पर देखिए नौ नंबर जो कॉलम है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नौ नंबर में आपको यहाँ पर सेट कोड लिखना पड़ता है।
जैसे देखिए मैट्रिक हो चाहे इंटर हो, उसमें जो क्वेश्चन मिलते हैं दस सेट में क्वेश्चन मिलते हैं और दस में ए से लेकर के एफ तक हो गया, A B C D E F G H I J तक, सॉरी एफ तक नहीं जे तक होता है, यानी ए से लेकर के जे तक कोई भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है, उसके हेडिंग पर लिखा रहता है। तो जो क्वेश्चन आपको मिला है उसका सेट ए है, बी है, सी है, डी है, जो भी है, यहाँ पर आपको इस बॉक्स में लिख देना है। और अगर ए है तो ए लिख करके यहाँ पर ए को गोल कर देना है, बी है तो यहाँ पे बी लिखना है, बी को गोल कर देना है। अगर मान लेते हैं कि एच मिला है तो यहाँ पर एच लिखाएगा और यहाँ पर एच को गोल कर देना होगा। ये काम आपको बहुत ध्यान से करना है, क्योंकि देखिए भाई होता क्या है कि ए से लेकर जे तक आपको सेट मिलेगा। आप मैं अभी आपको मैं क्वेश्चन का जो फ्रंट पेज है वो दिखा देता हूँ। देखिए ये क्वेश्चन का फ्रंट पेज है, ये 2023 सॉरी 2022 में जो संस्कृत का क्वेश्चन आया था, हिंदी का क्वेश्चन आया था, उसका क्वेश्चन नंबर आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है प्रश्न पुस्तिका क्वेश्चन बुकलेट सेट कोड, तो ये ई है, तो जिसको ये मिलेगा वह ई भरेगा, ई को गोल करेगा। यहाँ पर देखिए ये वाला जो है ना, ये क्वेश्चन नंबर होता है, तीन अंक यहाँ पर हो गया और सात अंक यहाँ पर हो गया, दस अंक का क्वेश्चन नंबर होता है। और ये क्वेश्चन नंबर ही आपको भरना है अगली बार, यानी कि दस नंबर कॉलम में। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको क्वेश्चन नंबर भरने का कॉलम है। देख सकते हैं आप तीन बॉक्स यहाँ पर, फिर चार बॉक्स और फिर तीन बॉक्स और, कितने हो गए दस। तो वही क्वेश्चन नंबर आप जिस दिन का एग्जाम दे रहे हैं उस दिन का क्वेश्चन नंबर आपको अपना क्वेश्चन देख करके यहाँ भर देना होगा। उसके बाद ग्यारहवां नंबर जो कॉलम है, इसमें आपको अपना पूरा नाम लिखना है। तो आपका भी नाम तो इसमें भी छपा हुआ है, एडमिट कार्ड पे भी है, अपना नाम आप खुद भी जानते हैं, तो कैपिटल लेटर में इसमें अपना नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद विषय, तो विषय आपका यहाँ भी छपा हुआ रहेगा, आप विषय को देख करके यहाँ पर पूरा कैपिटल लेटर में लिख दीजिएगा और यहाँ पर आपको अपना साइन कर देना है। तो इतना काम कर दीजिएगा। ये हो गया बाएं भाग, दाहिने भाग का काम कंप्लीट। अब चूंकि मध्य भाग में तो कुछ करना नहीं है, इसलिए हम आते हैं कहाँ, बाएं भाग की तरफ। इसमें क्या करना है, तो सबसे पहले कॉलम नंबर एक में है विषय, तो विषय वही यहाँ देख करके आपको लिख देना है। इसमें विषय का नाम, सब्जेक्ट का नाम लिख देना है। उत्तर देने का माध्यम जो है, आप इंग्लिश में अपना एग्जाम दे रहे हैं, आंसर लिखने वाले हैं, या हिंदी में आंसर लिखने वाले हैं, यहाँ पर इंग्लिश या हिंदी आपको लिखना होगा। हिंदी में जवाब दे रहे हैं तो हिंदी, और अगर इंग्लिश में जवाब दे रहे हैं तो इंग्लिश लिखना होगा। और ये सेट कोड वाला जो काम हमने यहाँ पे किया था, सेट कोड जैसे मान लीजिए किसी का ई है तो ये बॉक्स में यहाँ पर ई लिखेगा और उसके बाद यहाँ पर जो है देखिए ई वाला ये वाला है तो यहाँ पर गोल कर देगा वो ये गोलक को। उसके बाद चार नंबर जो कॉलम है, लेखक उपलब्ध करवाया गया, ये उसके लिए होता है कि जो अपना एग्जाम खुद से नहीं लिख पाता, किसी तरह से विकलांग है, वो अपने से नहीं लिख पा रहा है, तो वो अपने बदले किसी और को स्क्राइब के रूप में, राइटर के रूप में ले जाता है। तो अगर आप अपना एग्जाम खुद से लिख रहे हैं तो आपको यहाँ पर नो पे लगाना है, और अगर आपका एग्जाम कोई और लिख रहा है तो आपको यस पे लगाना है। तो अधिकतर बच्चे तो क्या करते हैं, खुद से ही अपना एग्जाम देते हैं, इसलिए आपको नो पे ही टिक लगाना है, बाकी कुछ भी इसमें नहीं करना, सब कुछ छपा हुआ है। देखिए अब होता क्या है ना कि जैसे ही आप कॉपी जमा कर दीजिएगा, यहाँ पर उस पर क्या होता है कि एक बारकोड चिपकाया जाता है, इस तरह का बारकोड चिपकाया जाता है, स्टिकर, और उस बारकोड में ही आपका रोल नंबर, रोल कोड सब कुछ समझिए कि छुपा हुआ रहता है। और ये जो पेज आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि भाई यहाँ पर तो रोल कोड रोल नंबर छपा हुआ है, तो ये वाला पेज कॉपी जांच में भेजने से पहले इतना हिस्सा फाड़ करके अलग कर दिया जाता है, यानी कि जो कॉपी चेक करने वाले हैं उनके पास सिर्फ ये जाएगा, सिर्फ ये जाएगा, तो वो कभी जान ही नहीं पाएंगे कि उनके पास किस बच्चे की कॉपी आई, कौन सा बच्चा उनके पास आया। ये कभी किसी परीक्षक को, एग्जामिनर को, कॉपी चेक करने वाले को मालूम ही नहीं पड़ पाता है। तो जैसे ही ये पेज पलटिएगा, इतना कुछ कर लिया आपने, आपको ये भी ध्यान देना है कि भाई यहाँ पर आपके सी एस का मोहर लगा हुआ हो, सी एस का जो मोहर है वो यहाँ पर लगा होना ज़रूरी है, तभी आपकी कॉपी जो है वैलिड मानी जाएगी। फिर पेज पलटिए तो अंदर ये मिलेगा आपको, इसमें अपना आंसर लिखना शुरू कर देना है, यानी कि उत्तर नंबर आप इधर लिखिएगा इस चौथाई में, यहाँ पर इसमें आपको अपना उत्तर लिख देना है। दो उत्तरों के बीच में आपको कम से कम दो तीन लाइन का गैप छोड़ देना है। ये कॉपी सही से लिखने का तरीका ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाकर डाला हुआ है, आप वहाँ पर देख सकते हैं, उससे आपको जानकारी मिल जाएगी कि भाई अच्छे से अच्छा नंबर लाने के लिए कॉपी कैसे लिखी जाती है। इसमें इस वीडियो में फिलहाल ये आपको मैंने बताया है कि ये कॉपी जो इंटर और मैट्रिक का एग्जाम बिहार बोर्ड का होता है उसमें मिलता कैसा है और उसमें कौन-कौन सी चीज़ें भरनी होती हैं, तो ये चीज़ आप समझ लीजिए। इसमें आपको गलती नहीं करनी है, बीच वाले भाग में कुछ भी नहीं भरना है। इसमें कौन लोग भरते हैं, तो जो कॉपी चेक करते हैं ना वो लोग भरते हैं कि कितना नंबर आपका आया, कितना नंबर नहीं आया, एमपीपी वगैरह भरते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपका देखिए मूल्यांकन कोड लिखाएगा और कितना नंबर आपका आया वो यहाँ पर लिखाता है, लेकिन ये सब आपको नहीं करना है, बिल्कुल छोड़ देना है। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर और कोई डाउट हो आपके मन में तो कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।